को कैसे Approach करना है। मंडे को हमने बढ़िया एक तरफा मूव, बाजार ने पॉजिटिवली सरप्राइज करा था, पौने दो परसेंट तक की Nifty में तेजी थी, उसके बाद कल टिक नहीं पाए, गैप के साथ खुले, उसके बाद मोमेंटम फिजल आउट हुआ, एक परसेंट दबाव, दिन के लोस पे जाके भारतीय बाजारों ने सेशन का कल्मिनेशन करा। तो बड़े इवेंट से पहले कह लीजिए वॉलेटिलिटी खासी पिकअप होती हुई, और वीरू वही इक्कीस आठ सौ वो स्टिफ रेजिस्टेंस जोन, वहीं से सप्लाई आती शुरू हो गई, सेलिंग प्रेशर्स एग्रीवेट होते चले गए। ऐसे में डेटा, ऐसे में टेक्निकल सेटअप क्या कह रहा है, Approach क्या रखूं आज के सेशन की Nifty Nifty Bank की?
गुड मॉर्निंग आशीष। देखिए, थोड़ा सा क्लियर थॉट्स नहीं है आशीष, मैं आपको फ्रैंकली स्पीकिंग बताऊं। देखिए, कल का जो आपने कहा ना, I mean fresh trigger हमारे पास था कि अगर हमें कल फिर तेज़ी करनी थी, दो कारण थे हमारे पास, या तो 810 बाइसेक्ट हो जाए या 807। खैर वो नहीं हुआ, वो सिंपली अगर आप देखें कोई बड़ी बात नहीं थी। बट uh, मेरी Approach ये भी थी कि अगर हमें 624, 622, 624 या फिर 580 मिले तो हम बाय करेंगे। बट वो टूटना मेरे लिए थोड़ा सा सरप्राइजिंग था। क्यों? क्योंकि आपने सीरीज के फर्स्ट डे एक बहुत स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग देखी थी दो क्लस्टर्स पे, इक्कीस पाँच सौ पे और 600 पे। तो उसका टूटना मेरे लिए थोड़ा सा अगर आप देखें तो पेनफुल था और समझ से परे था। रिलायंस का कल अगर आप देखें प्रेशर था। कल IT Nifty IT 10 day exponential moving average के नीचे बंद हुआ है आशीष। और एक और चीज़, एक प्रेशर पॉइंट और था आईटीसी। ये तीन प्रेशर पॉइंट्स रहे। बैंक Nifty फिर भी ठीक ठाक ट्रेड देखे गया, पैंतालीस दो सौ चालीस और ऊपर की तरफ पैंतालीस पाँच सौ, ये फिर भी ठीक रहा, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी। और वही एक कारण था कि अभी तक शॉर्ट का मैंने शब्द का इस्तेमाल नहीं किया था। आज के सेशन को कैसे Approach करूं, क्रिटिकल डे है। अगर आप इंस्टीट्यूशनल स्टैट्स को देखें तो आशीष, एफ I S की तरफ से तो सेलिंग प्रेशर है, नो डाउट। आई मीन उन्होंने परसों सेल नहीं किया था, वो एक बात थी, लेकिन कल उन्होंने फिर अगर आप देखें मैदान में आके सेलिंग करी 1970 करोड़ रुपए की और लगभग 1000 करोड़ रुपए की डीआईएस की बैंक थी, तो लगभग लगभग 1000 करोड़ रुपए का कैश आउटफ्लो था और उसने इंपैक्ट डाला। इंडेक्स उन्होंने फिर शॉर्ट किया 228 करोड़ रुपए का, स्टॉक फ्यूचर्स भी तीन सौ बयासी करोड़ के शॉर्ट किए। और एक और चीज़ Ashish, stay cautious for the day. क्यों? क्योंकि उनकी तरफ से शॉर्ट पुट कवर हुई है, हालांकि बहुत बड़े क्वांटम में नहीं, बट स्टिल करीब करीब तिरपन हजार शॉर्ट पुट कवर की उन्होंने और एक लाख सड़सठ हजार कॉल शॉर्ट करी है। तो इस दिन के लिए सेटअप थोड़ा सा नेगेटिव है as per the option stats. मेरी Approach करेगी, देखिए आशीष, Nifty के लिए प्रेशर पॉइंट्स होंगे आज, आज भी आईटीसी, आईटीसी, Nifty IT जो टेन डे के नीचे कल क्लोज देखे गया, और साथ ही साथ एचडीएफसी बैंक। और रिलायंस ने अगर कोई थ्रस्ट जनरेट नहीं करा तो प्रेशर शायद बढ़ सकता है। Levels लेके आइए स्क्रीन पर, और मतलब पहले पिरामिड्स लेके आइए। आपको क्लियरली विजिबल है कि जिस ट्रेजेक्टरी से हम कल कोलैप्स हुए, इक्कीस आठ सौ, नौ सौ, सात सौ, वहां पे बड़े कॉल राइटर्स ने ग्रिप ले ली है, एंड स्पेशली आशीष इक्कीस सात सौ। और नीचे आप देख रहे हैं जो मैंने कहा कि एफ I S ने शॉर्ट पुट कवर की है, इक्कीस पाँच सौ पे, इक्कीस चार सौ पे और इक्कीस तीन सौ वाले पुट राइटर्स ने कल एग्जिट किया, जिन्होंने एक्सपायरी के डे, मतलब फर्स्ट डे, पहले दिन शॉर्ट पुट की थी।
Levels pyramids screen पे आएंगे, वो क्लियरली रिफ्लेक्ट कर रहे हैं कि ये दो बड़े प्रेशर पॉइंट्स हैं। आशीष, किसी भी रैली को सस्टेन करने के लिए पार करना बहुत ज़रूरी होगा। मेरी अप्रोच क्या रहेगी, देखिए as of now as per the stats जो रेंज है ना उसमें जरा बेस लेके आइएगा। देखिए मेरा कोई शॉर्टिंग का थॉट्स अभी एज ऑफ नाउ नहीं है, बट हमारा परसों का जो थ्रेश होल्ड पॉइंट था वो क्या था ट्रेड पिक करने का, it was 510, 20 day mark call writers का जोन, तो वही एक बार प्रेशर पॉइंट भी बन जाएगा। हमारे पास लॉन्ग साइड पे आज कोई थ्रेश होल्ड पॉइंट नहीं है कि ये बाइसेक्ट हुआ तो हम बाय कर लेंगे ना। अगर 21,490 टूटा तो प्रेशर पॉइंट, प्रेशर बढ़ेगा आशीष, और उन सर्कमस्टेंसेस में शॉर्ट के बारे में आप सोच सकते हैं for a possible down swing of 449, 390, 344। But till the time देखिएगा, स्क्रीन को वॉच कीजिएगा, 45,200 अगर बैंक Nifty तोड़ नहीं रहा है और Nifty 21,490 नहीं तोड़ रहा है तो ट्रेजेक्ट्री Nifty की यही रहेगी 21,490, और रेजिस्टेंस की प्लेट लेके आइएगा पूरी की पूरी ऊपर, और वो होगी करीब करीब 21,716, 21,756, 700 पे कॉल राइटर है। तो अभी हमारे पास एज ऑफ नाउ 200 पॉइंट की चैनल विजिबल है, 21,490 ऑन द डाउन साइड और 21,756 on the higher side. But Jin stock futures का मैंने जिक्र किया या फिर Nifty IT, अगर ये थोड़ा सा क्रैक होते हैं आशीष, तो 490 के नीचे 150 पॉइंट का जोन खुला हुआ है। प्रेशर पॉइंट्स पर नजर रखिएगा। Nifty Bank कल इसने फिर भी अगर आप देखें तहजीब से बिहेव किया आशीष, और इस बात के बावजूद कि कल HDFC सिंक हुआ। HDFC पर नजर रखिएगा। HDFC bank अगर किसी भी सर्कमस्टेंसेस में 1440 के नीचे और स्लिप हुआ तो ये अगेन प्रेशर क्रिएट करेगा for index. But as of now दो चीजें हैं, प्लीज बैंक Nifty के पिरामिड्स लेके आइएगा। पैंतालीस पाँच सौ ये कॉल राइटर्स का बड़ा जोन है, ये जो वाइल्ड आप ब्लू कैंडल देख रहे हैं। और एक और चीज याद रखिएगा, कहां से कल यू टर्न लिया bank Nifty, that was 100 day exponential moving average place at 45,640। तो हमारे पास वो 150 पॉइंट की वॉल है और नीचे पैंतालीस हजार, पैंतालीस एक सौ, पैंतालीस दो सौ पुट राइटर्स के जोन है। लेवल्स स्क्रीन पे लेके आइएगा। मैं Nifty Bank को एज ऑफ नाउ शॉर्ट नहीं करूंगा till the time we are above 45,110, 44,840। मेरा ध्यान इसके ऊपर के डिप को बाय करने का होगा। But as of now Ashish, हमारा एग्जिट जोन होगा आर एस वन। क्या है वो, अभी जो मैंने एक्सप्लेन किया, पैंतालीस पाँच सौ कॉल राइटर्स का जोन और पैंतालीस छः सौ चालीस, छः सौ साठ वो है आपका 100 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। वीक कल के बिहेवियर के बाद आशीष ज्यादा Nifty लग रहा है आशीष।